दोस्तों नमस्कार, बीजेपी में मचा हुआ है घमासान मोटर वेकिल अमेंडमेंट एक्ट 2019 की वज़ा से बीजेपी में मचा हुआ है घमासान वहीं पे राजी सरकारें जिनको अब ये लगने लगा है कि आने वाले चुनाओं में शायद जनता उनका ही न चालान काट दे सबसे ताजा उदारन अभी जो गुजरात ने नए मोटर वेकिल अधिनियम के हिसाब से जो पेनल्टी लगाए गए थे उसको लागू करने से मना कर दिया और 20% से लेकर के 90% तक पेनल्टी कम कर दी वहीं पे अब केंदर सरकार को लगने लगा है कि जब उन्हीं की सासित गुजरात ने इस रूल को मानने से मना कर दिया तो ये उनके लिए बहुत बड़ा एक विशय बन चुका है और जिसके तहद ख़वर ये आ रही है कि केंदर सरकार और गुजरात सरकार में एक टसल सुरू हो गया है वहीं पर केंदर सरकार के हिसाब से अब वो अपने कानूनी सरकार से बात कर रहे हैं कि आखिर अगर गुजरात अगर मना कर रहा है इस एक्ट को लागू करने में तो उस पर क्या कानूनी कारवाई की जा सकती है वहीं आर्टेकल 254 का हवाला देते हुए ख़वर ये आ रही है कि अगर केंदर सरकार और राज सरकार में किसी रूल को लागू करने के ऊपर कोई बिवाद उत्पन होता है तो उसके हिसाब से जो केंदर सरकार ने रूल बनाया है उसको राज सरकार को मानना अनिवार्ज होगा ये अभी ख़वर आ रही है तो क्या राज सरकार जो जानती है और सबको कुरसी प्यारी होती है वोट बैंक की राजनिती है जैसा मैंने पहले भी वीडियो में बताया था कि इसके उपर एक राजनिती शुरू होगा आने वाले टाइम में जो बढ़े हुए जुर्माना है जिसको देखते हुए जनता में क्या आक्रोस सामने नजर आ रहा है तो राजसरकारों को ये महसूस होने लगा है कि आने वाले टाइम में शायद ये उनके कुरसी के उपर खत्रा बनने वाला है जैसा मैंने पहले वीडियो में आप लोगों को बताया था कि बहुत सारे राजसरकार जहां पर कॉंग्रेस शासित भी हो या बीजेपी शासित हो वो इस रूल को लागू नहीं करने जा रही है और अगर किसी ने लागू किया है तो फाइन कम कर दिया है वहीं पे नितिन गरकडी जी इस रूल को लागू करने के बाद बिलकुल अकेले खड़े नजर आ रहे हैं जबकि डी मोनेटाइशन हो या जी एस्टी हो जिसको बचाओ करते हुए सरकार के कई मंतरी सामने आते थे आज इसके उपर नितिन गरकडी जी आपको अकेला खड़ा नजर आएंगे इस रूल को बचाओ के लिए वो सिर्फ अकेला खड़ा नजर आते हैं एक तरफ जहां सरकार ये हवाला देती है कि ये जो बढ़ा हुआ जरुमाना जनता पे लगा गया है ये एक्सिडेंट कम करने के लिए क्योंकि भारत एक्सिडेंट के मामले में रोड एक्सिडेंट के मामले में नंबर वन है जहां करीबन डेर लाख लोगों की मौत रोड एक्सिडेंट में हो जाती है अब यहाँ पे कुछ चंद सवाल मैं आप जनता के सामने रखता हूँ, फैसला आप किजेगा कि ये कहां तक सही है, कहां तक गलत है हर साल भारत में जो किसान आत्म हत्या करते हैं करीबन करीबन धाई लाक मैं ये वो आख्रा बता रहा हूँ, सरकार ने आख्रा तो आना बंद कर दिया है, लेकिन बिविन सोडसों से जो आख्रा आ रहे हैं, उसके उपर ये मैं आधारित बता रहा हूँ, तकरीबन धाई लाक किसान आत्म हत्या कर रहे हैं हर साल भारत में इसके अलाबा जो चौकाने वाले चीज़ है इससे जादा, विद्यारती, नौजवान और बेरोजगार, इन तीनों को अगर आप मिला देंगे, तो इनकी ये लोग जो आत्म हत्या कर रहे हैं, ये एक आख्रे के मताबिक तकरीबन दो लाक पिछटर हजार, लोग तकरीबन दो लाक पिछटर हजार इस तबके के लोग आत्म हत्या कर रहे हैं, तो जहां डेर लाक आत्म हत्या कर रहे हैं, उनको बचाने के लिए आप जनता पे बीस हजार और पचास हजार और दो लाक की जुर्माना आप चलान काट रहे हैं, तो ये लोग जो आत्म बात है, यह मैं हर सरकार की बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मजूदा सरकार में ही किसान आत्भत्या कर रहे हैं, या स्टुडेंट ने आत्भत्या किया, या बेरुजगारों ने आत्भत्या किया, हाँ, लेकिन आज के दौर में, जिस तरह से ब्यापारी आत्भत्या कर रह लप्रीत 22 वर्षी एक किसान का बेटा था बीटे बुद्धवार को वो जहर खाके अपनी जान दे देता है 40 वर्ष पहले इस पड़िवार में एक करज लिया था और जिसकी वज़ा से चार लोग उस करज की वज़ा से एक ही पड़िवार में आत्मात्या कर चुके है लप्रीत के ग्रेट ग्रेंट फादर यानि की लप्रीत के दादा जी के पिता जी जोगिंदर सिंग 40 वर्ष पहले उस करज की वज़ा से आत्मात्या कर चुके थे लप्रीत के दादा जी भगवान सिंग 25 साल पहले उसी कर्ज की वज़ा से दबाओ में आकर आत्महत्या कर चुके थे कुलवन्ट सिंग लप्रीत के पिता जी 2018 में उसी कर्ज के बोज के तले आत्महत्या कर लेते हैं और बीते बुद्वार को लबप्रीत 22 वर्सिय नौजवान किसान का बेटा आत्महत्या कर लेता है उसी कर्ज के बोज के तले और उसी के दबाव की वज़ा से आज के देट में वो कर्ज तकरीबन 9 लाख रुपए का उस किसान पड़िवार के ओपर था और 4 लोगों ने 9 ला उसके माफ हुए थें तो यह मौते इसके लिए जिम्मेवार कौन है और यह मौते जो हो रही है इसके ओपर कोई कदम क्यों नी उठाया था जाता जहां एक तरफ 1.5 लाख जो मौते हो रही है मैं खुद कह रहा हूँ कि इसके उपर भी कारवाई होनी चाहिए, कदम उठना चाहिए लेकिन ये जो बड़े-बड़े मुद्दे हैं, जहां धाई लाग किसान, दो लाग पिच्छतर हजार, नौजवान, स्टुडेंट, बेरुजगार, आत्भत्या कर रहे हैं यतने बड़े-बड़े जो आखने हैं, इसके उपर सरकार कौन सा कदम उठा रही है वहीं पर ये भी बताना जरूरी है, कि किसान रिन माफी योजना जो पंजाब गवर्मेंट में चलाता उसके बाद से जबसे रिन माफी योजना लागू हुआ है, उसके बावजूद भी 60 किसानों ने या उससे जादा किसानों ने अभी तक आत्महत्या करी है अभी चार दिन पहले, RTI से एक बहुत बड़ा खुलासा सामने आया सरकार ने जहां पे तक्रीबन 5 सालों पे 5700 करोर अपने प्रचार प्रसार के उपर खर्च किया वहीं पे आप कौन सा अखवार पड़ते हैं, जरा सुनिएगा कि वो अखवार बाले क्या छापते हैं और आपकी निउस क्यों नहीं छापते हैं, और वो क्यों गुड़गान करते हैं सरकार की, क्योंकि जो खुलासा हुआ है, वो जरा सुनने की, आप समझने की कोशिश किजेगा हिंदी प्रिंट मीडिया, यानि की हिंदी अखवार के माध्यम से सरकार अपने प्रचार प्रसार पे पुड़ जोड जोड दे रही है, अगर सरकार काम करती है, तो लोगों को वैसे ही नजर आता है, जिसके लिए प्रचार की कोई जरुरत नहीं परती है, लेकिन जला ये आकरा सुनिए जो एक RTI के थूँ ये खुलासा हुआ है, हिंदी अखवार, 890 करोर रुपया बीते 5 सालों में सरकार ने सिर्फ हिंदी अखवारों पे खर्च किया, हिंदी प्रिंट मीडिया पे खर्च किया है, और जिसमें 100 करोर रुपय दैनिक जागरन को मिले है, एड़ चास करोर 66 लाख रुपय का एड़ उनको मिला था, अमरुजाला 47 करोर 4 लाख रुपय का एड़ उनको मिला था, नबारा टाइम्स 3 करोर 76 लाख रुपय का एड़ उनको मिला था, राजस्थान पत्रिका तक्रीबन 27 करोर 78 लाख रुपय का उनको एड़ मिला था, वही यह ध्यान रखेगा पे मौझूदा सरकार ने 2014-15 से लेकर 2018-19 तक 5700 क्रोड रुपया परचार परचार में खर्च किये थे 2014 से 2019 के बीच में अगर हम काम करते हैं तो हमें नहीं लगता कि वो जन्ता को दिखता है तो जो मैंने आपड़े बताए किसान के हो नौजवान के हो बेरुजवान के हो बेरुजवार जो आत्मध्या करें उनकी संख्या कितनी बड़ी है सायद ये पैसा अगर उस मद में लगाया जाता तो सायद कही न कही थोड़ी सी रहात मिलती चाहे किसान को रहाद मिलता चाहे नौजवानों को रहाद मिलता वही पर जो मैंने आपको लफपीत की बाद बताई जिन्होंने आत्मत्या करी अभी बुद्दुबार को जिनके चार Géneration दादाजी के दादाजी लफपीत के पिता जी और खुद लफपीत उसके कुछ अख़वारों में तो इस तरह से ख़वर चलाई गई कि एक 22 वर्षी नौजवान की मिर्त्यू तो अख़बार, प्रिंट मीडिया हो, इलेक्ट्रोनिक मीडिया हो सब तो चाटुकारता की हद पार कर चुके हैं और चली रहे हैं सिर्फ चाटुकारता के बदलत तो वो आपकी न्यूज आपके परेशानियों को क्या दिखाएंगे दोस्तो शुक्रिया, मैं आप लोगों पे छोड़ता हूँ कि जितनी आकड़े मैंने आपको बताए तो क्या एक्सिडेंट अगर डेल लाक लोगों की मौत हो रही है वहीं पर ढाई लाक किसान आत्मत्या कर रहे हैं वहीं पर स्टुडेंट हो, किसान हो, बेरुजजगार हो जिसनकी ताला तक्रीमन दो लाक पिछतर हजार साल के आत्मत्या की है अखिर ये बड़ा है, दोनों ही चीज़े जरूरी है, तीनों ही जरूरी है लेकिन ये कहां का निया है कि डेल लाक की एक्सिडेंट का हवाला दे करके और आप जनता से दो दो लाक रुबे का फाइन असूले और वहीं पे इतने बड़ी तादाद में जो मौते हो रही है सरकार की नीटियों की वज़ा से इसके उपर लगाम लगाने के लिए जो सरकार को नीटिया लानी चाहिए, जनता को रहत पहुचानी चाहिए जिसमें खर्चा सरकार को करना है सरकार को खर्चा कहीं और से नहीं जनता कहीं पैसा सरकार को इनके उपर खर्च करना है लेकिन नहीं हम एक ऐसे कानून को लेके आएंगे जिसमें जनता से और असू लेंगे वहीं पे Motor Vehicle Amendment Act एक राजनित्ती का आखारा बन चुका है और बढ़े हुए फाइन की वज़े से राजी सरकारों को ये लगने लगा है कि कहीं न कहीं शायद उनकी कुरसी खत्रे में है बहुत बाद शुक्रिया दोस्तों मिलता हूं नए वीडियो में कुछ नए मुद्दे के साथ